अस्सलामु आलेकुम मेरी प्यारी सी ओर्डियंस मेरी प्यारे सी वीवर्स दिल की घ्रायों से विल्कम तो मैं चैनल ड्रामा से वहम की नेक्स एपिसोड नाजिन बहुत ही कमाल क्यों ट्वीस से भरपूर होने वाली है आज शुटिम आपको ड्रामा से वहम की नेक्स एपिस से वहम की नेक्स एपिसोड आती जा रही है वैसे वैसे बहुत सार राजों से पर्दा उठता जा जा रहा है यानि इशल की वालदा इसको बताती है कि खावर के दर्मियान और रुकसाना बेगम के दिवान कुछ ने कुछ ऐसा रिलेशन्शिप है जिसकी होजा से वह यहां प में बहुत सार राज दफन है जब उनको सारे खत मिलते हैं वो देखती है कि मेरे बाबा का नाम जुनेद की वालदा के नाम के साथ क्यों जुड़ा हुआ हुआ है वो कश्म कश्म पढ़ गई है यानि बहुत जल्ब सारे राजों से पर्दा उठ जाएगा यानि खावर की और रुखसाना की पहले शादी हुई थी और उसे से उनका बेटा फरीद है उसके बाद उनकी शादी अनवर से हो गई थी यानि इसी वज़ा से फरीद को इतना प्यार करते है खावर क्योंकि वो उनका अपना सगा बेटा है लेकिन सबसे बात चुपाई हुई है किसी को भ बहुत जादा बेस्त करेंगी जिसके बाद इशल कहती है कि आप जो कुछ भी कर रही है मैं विल्कुल भी चुप नहीं बैठने वाली बिल्कि आपके सारे रागलत पर्ड़ा उठा कर रहूंगी आपका नाम मेरे बाबा के नाम इनके साथ जूड़ा है ये सब कुछ में ब खरने भी नहीं रह सकती इस घर से तुम निकल जाओ ये बाद सिंगे इशल बहुत दुखी परेशान से हो जाती है जिसके बाद जुनेर के कहने के बाद महां से चला जाएगा गुसे में इशल घर छोड़के नहीं जाएगी क्योंकि उसने भी रुकसाना बेगम के सारे रा अपनी पहली बहु को भी अपनी कब्जे में लिया हुआ है और उससे यही कहा था कि तो मा नहीं बन सकती लेकिन जब वह मा बन गई है तो जुनेर की वालत यहीं कहेंगी इन रुकसाना बेगम अपनी चोड़े बहु से बड़ी बहु से यहीं कहेंगी क्योंकि चोड़े ब करें लेकिन वही कि तुम इस बचे को जाया कर दो कि बहुत दुख्यों परिशान से हो जाएगी रुकसाना बेगम जो कुछ भी दूसरों के साथ कर रही है उनकी एक नएक दिन असद खुलके सब्सक्राइब को सामने आने वाली है आपको ड्रामस या वहम की नेक्स एपसो अससानामोवालेक। मेरी प्यारी सी औौर्डियंस मेरी प्यारी सी वीवर्स दिर की ख्राइओं से iqpraatद से और मुझे जदा स्बच करना है लेट सब्सक्राइब रिविई वाली है और जैसे वहम की नेक्स्ट की एपसोड नासने जिन बर दन होने वाली है और जैसे जैसे ड्रामा से वहम की नेक्स एपिसोड आती जा रही है वैसे वैसे बहुत सार राजों से पर्दा उता चला जा रहा है यानि इशल की वालदा इसको बताती है कि खावर के दर्मियान और रुकसाना बेगम के दिवान कुछ ने कुछ ऐसा रिलेशन् कर ली है रुकसाना बेगम के सिला यानि वह उसी कमरे में जाती है जिस कमरे में बहुत सारे राज दफन है जब उनको सारे खत मिलते हैं और वो देखती है कि मेरे बाबा का नाम जुनेद की वालदा के नाम के साथ क्यों जुड़ा हुआ हुआ है वो कश्म कश्म पढ़ अगा बेटा है लेकिन सबसे बात चुपाई हुई है किसी को भी इस बार में कुछ इलम नहीं है लेकिन खत के जरिये से इशल लगा लेगी पता यह सब कुछ हो जाने के बाद जब युनेद की वालदा घर पे आएंगे रुकसाना बेगम उनको कुछ सबूत नहीं मिलेगा बड़ी परिशान हो जाएंगा इशल को बहुत जादा बेस्त करेंगी जिसके बाद इशल कहती है कि आप जो कुछ भी कर रही है मैं विद्कुल भी चुप नहीं बैठने वाली बलकि आपके सारे रागलत परदा उठा करी रहूंगी आपका नाम मेरे बाबा के नाम के साथ जुड़ा है यह सब कुछ बर्दाश नहीं कर सकूंगी तो वहीं पर जुनेद भी आ जाएगा जुनेद को देखे जुनेद की वालता पहाने करने लग जाएंगे और इशल को सब लों के सामने बेस्त कर देए खास्तों भी जुनेद के सामने जिसके बाद जुनेद बहुत और दुखी परेशान से हो जाती है जिसके बाद जुनेद के कहने के बाद कहां से चला जाएगा गुस्य में इशल घर चोड़के नहीं जाएगी क्योंकि उसने भी रुकसाना बेगम की सारे रावस परदा उठाना है जिसके बाद रुकसाना बेगम इशल को धंकी देगे उससे यही कहेंगी जिससे हैं तुम्हारे परों रहे हैं इन परों को मैं काटना भी अच्छी तरीके से जानती हूं जबके दूसी दर नाजरीन आप देखेंगे कि इशल की वालदा जो कुछ भी चालती है वैसा ही होता है जुनेद की वालदा अपनी पहली बहु को भी नहीं बन सकती तुम्हें माँ बनना ही नहीं है जिसके वाज़े माँ बन जाए उसको यह खबर मिलेगी रुखसाना पेगम यही कहीं कि बड़ी पहु से ऐसा नहीं हो सकता वहाँ जोड़के माज़त करेंगी प्लीज अमी ऐसा मत करें लेकिन वही कि तुम इस बच्छे को जाया कर दो बिचारी बहुत दुख्यों परिशान से हो जाएगी रुखसाना पेगम जो कुछ भी दूसरों के साथ कर रही है उनकी एक नएक दिन असद खुलके सबके लोगों सामने आने वाली है आपको ड्रामस यह वहम की नेक्स एपसोड कैसे लग रही है आपने अपन अपना ख्याल लगने तब तक के लिए आला हाफीज Assalamualaikum मेरी प्यारी सी ओर्डियंस मेरी प्यारे सी वीवर्स दिल की घ्रायों से Welcome to my channel ड्रामस यह वहम की नेक्स एपसोड नाज़ीन बहुत ही कमाल क्यों ट्वीच से भरपूर होने वाली है आज शीडियों में आपको ड्रामस यह वहम की नेक्स एपसोड के बारे में आज़ीन फूरी वीदेने वाली हूँ तो इससे पहले आपने मेरी वीडियो को लाइक करना है सब्सक्राइब करना है मेरे शैनल को और मुझे ज़ह ज़ह स्पोर्ट करना है Let's start the review ड्रामस यहिए वहम की नेक्सिप नासें दिन बे दिन बहुत ज़दा ट्विस से भरपूर होने वाली है और जैसे जैसे यह वहम की नेक्स एपीसोड आती जा रही है वैसे वैसे बहुत सार लाजों से पर्दा उर्ता चला जा रहा है यानि इशल की वालदा यहीं सो इशल की वालदा उसको बताती है कि खावर के दर्मियान और रुकसाना बेगम के द्वैन कुछ ने कुछ ऐसा रिलेशनशिप है जिसकी होजासे वो यहाँ पर रहने के लिए आ गई है यानि रुकसाना बेगम से इस बातें बिल्कुल रिबरदाश नहीं हो रहे ही वो वापिस अपने घर पे आ जाती है जुनेद और फरीद के पास जिसके पर जुनेद और फरीद बहुत खुश होते हैं वो कश्मकश्र पढ़ गई है यानि बहुत जल्द सारा रादों से पर्दा उठ जाएगा यानि खावर की और रुकसाना की पहले शादी हुई थी और उसे से उनका बेटा फरीद है उसके बाद उनकी शादी अनवर से हो गई थी यानि इसी वज़ा से फरीद को इतना प्यार करते है खावर क्योंकि वो उनका अपना सगा बेटा है लेकिन सबसे बात चुपाई हुई है किसी को भी इस बारे में कुछ इलम नहीं है लेकिन खत के जरिये से इशल लगा लेगी पता ये सब कुछ हो जाने के बाद जब जुनेत की वालदा घर पे आएंगे रुखसाना बेगम वो अपने कमरे में ही जाएंगे उनको कुछ सबूत नहीं मिलेगा वो बड़ी परिशान हो जाएंगा इशल को बहुत जादा बेस्त करेंगी जिसके बाद इशल कहती है कि आप जो कुछ भी कर रही है मैं विक्कुल भी चुप नहीं बैठने वाली बलकि आपके सारे रागल से पर्ड़ा उठा कर रहूंगी आपका नाम मेरे बाबा के नाम इनकी साथ जूर रहा है कि जो मेरी मा की इज़त नहीं कर सकती जो लड़की वो मेरे समय उसके सारे जिनकी नहीं गुजार सकता वो इस घर में नहीं रह सकती इस घर से तुम निकल जाओ ये बाद सिंके इशल बहुत दुखी परेशान से हो जाती है जिसके बाद इशल कहां से चला जाएगा गुस् तो देखेंगे दूस्तर नाजरीन आप देखेंगे किर जिसे कि यही होता है जिनेद की वाल्दा न अपनी पहली बहू को भी अपनी में लिए हुआ है और उसे यही काह था कि तो मां नहीं बन सकती लेकिन जब वो वो माः बन गलेगी तो जुडेत की वाइब यही कहेंगी यही कि अपनी चोड़ी बहुँ बड़ी बहुँ इख हैंगी på बच्छे को जाया कर दो बिचारी बहुत दुख्य परिशान से हो जाएगी रुख्साना बेगम जो कुछ भी दूसरों के साथ कर रही है उनकी एक नएक दिन असद खुलके सब्सक्राइब को सामने आने वाली है आपको ड्रामस या वहम की नेक्स एपसोड कैसे लग रही है आपने गीमतिरा का इज़ार कमेंट सेक्शन बताना है वीडियो चे लगे तो प्लीज लाइक करें अगर आपने हैं मेरे चैनल पर ताप में चैनल को लागन सब्सक्राइब करने बेले कॉन प्रेस करने तकि मेरी हर नहीं आने आने वाली प्यारी सी वीडियो को नोट सबसे आने वाली एपिसोड के बारे में आज़े में फूरी वीडियने वाली हूं तो इससे पहले आपने मेरे वीडियो को लाइक करना है सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल को और मुझे ज़ज़ा सपोर्ट करना है लेट स्टार्ट रिव्यू ड्रामा से वहम की नेक्स कि द्वैन कुछ ने कुछ ऐसा रिलेशन्शिप है जिसकी हुजा से वह यहां पर रहने के लिए आ गई है यानि रुखसाना बेगम से इस बातें बिल्कुल रिबरदाश नहीं हो रही है वह वापिस अपने घर पे आ जाती है जुनेद और फरीद के पास जिसके पर जुने से परदा उड़ जाएगा यानि खावर की और रुखसाना की पहले शादी हुई थी और उसे से उनका बेटा फरीद है उसके बाद की शादी अनवर से हो गई थी यानि इसी वज़ा से फरीद को इतना प्यार करते है खावर कूंकि वह उनका अपना सगा बेटा है लेकिन इसल को बहुत सब्सक्राइब करेंगी जिसके बाद इसल कहती है कि आप जो कुछ भी कर रही है मैं विल्कुल भी चुप नहीं बैठने वाली बल्कि आपके सारे रागल से परदा उठा करी रहूंगी आपका नाम मेरे बाबा के नाम इनकी साथ जूड़ा है ये सब कुछ म कुछ बरदाश नहीं कर सकूंगी तो वहीं पर जुनेद भी आ जाएगा जुनेद को देखे जुनेद की वालता पहाने करने लग जाएंगे और इशल को सब लों के सामने बेस्ट कर देए खास भी जुनेद के सामने जिसके बाद जुनेद बहुत ज़दा गुस्य होगा इ उसे में इशल घर छोड़के नहीं जाएगी क्योंकि उसने भी रुक्साना बेगम की सारे रावस पर्दा उठाना है जिसके पर रुक्साना बेगम इशल को धंकी देगे और इसे यहीं कहेंगी जिससे हैं तुम्हारे परों रहे हैं इन परों को मैं काटना भी तरीके से ज गारे हैं गलते हैं वलक्साना बेगम सब्सक्र whales अपने षणक को एकल आतना है पंशाबर भीज़कर रहे हैं उसके इसके थात्म उसके चाहिडन सब्सक्शना फई जो को धी कि दुच्र में जब शूसाथ कर रहे हैं Selam को इन आने वाली है आपको द्रामास से वहां कि ने अ अपने की इमतिरा का इजहार कमेंट सेक्शन बताना है वीडियो ची लगे तो प्लीज लाइक करें अगर आपने हैं मेरी चैनल पे ताप में चैनल को लाद में सबस्क्राइब करने बेल अप्रेस करने तक कि मेरी हर नहीं आने प्यारी सी वीडियो को आफ़े आपको मिलता रह हझे लाद मेल आपरेसी सी करेंगा कर तकीैनल का लगे नहीं जजा हुँता और का लेता उता हैं सेक्शने काई